नमस्कार, मैं कनक, आप देख रहे हैं अर्थ प्रकाश। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबर।
हिमाचल विधानसभा के 12 नवंबर को होने वाले चुनाव को लेकर सरगर्मियां पूरी तरह तेज हो चुकी है। भाजपा, कांग्रेस व आप के अलावा अन्य निर्दलीय प्रत्याशियों ने भी अपनी राजनीतिक सरगर्मियां तेज कर दी हैं। इसी को लेकर अर्थ प्रकाश की विशेष टीम चंडीगढ़ के निकटवर्ती दून विधानसभा क्षेत्र में पहुंची और यहां मतदाताओं से खुलकर चर्चा की। देखें दून विधानसभा से अर्थ प्रकाश संवाददाता करमजीत के साथ कैमरामैन मनीष की विशेष रिपोर्ट। क्या बोल रहे हैं संवाददाता?
क्षेत्र में आई है जहां पर आम आदमी पार्टी के स्वर्ण सिंह सैनी अपनी कंपेनियन पे निकले हैं। आइए देखते हैं कि स्वर्ण सिंह सैनी जी गाँव घर घर घूम के, गांव गांव घूम के अपनी कंपेनियन कर रहे हैं, अपने वादे कर रहे हैं, अपनी बातें रख रहे हैं कि जो सरकार से, सरकार में आने के बाद ये आप लोगों को क्या क्या प्रोवाइड करेंगे। तो आइए बात करते हैं स्वर्ण सिंह सैनी जी से। सैनी साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
अच्छा, ये कॉन्स्टिट्यूंसी में कौन सा गांव है आपका?
ये है जी लोधी माजरा गांव। लोधी माजरा बनवीरपुर साथ साथ ही है जी।
तो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में कितने कितने गांव पड़ते हैं जी?
600 के लगभग गांव है जी।
600 के लगभग गांव हैं।
जी हाँ जी।
तो जैसे कि आम आदमी पार्टी की हमेशा से एक रहती है कि हम सबसे पहले विकास करेंगे, तो हिमाचल में ऐसा क्या है जो सबसे पहले आप जिस पे ध्यान दोगे?
सर, जो आम आदमी पार्टी का मुद्दा है, ये पहली पार्टी है हिमाचल में जो आई है कि जो एक आम आदमी के लिए अपना स्वास्थ्य और शिक्षा के मुद्दे पे इलेक्शन लड़ रही है। मेन मुद्दा है शिक्षा और स्वास्थ्य, बेरोजगारी, और जैसे ये पार्टी काम कर रही है, दिल्ली में किए हैं, दिल्ली जीती, फिर पंजाब जीता, अब हिमाचल की बारी है। हम हिमाचल भी जीतेंगे क्योंकि हम आम आदमी के लिए काम करते हैं। ये पार्टी आम आदमी के लिए काम करती है। जो दूसरी पार्टियां हैं बीजेपी कांग्रेस, वो तो अपने बिजनेसों के लिए काम करती है, अपने बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए। लेकिन आम आदमी एक आम आदमी के उत्थान के लिए चली है कि आम आदमी की परेशानियां दूर हो, जैसे हॉस्पिटल में फ्री दवाइयाँ, फ्री टेस्ट, पूरा इलाज जो है फ्री होगा और अच्छे स्कूल बनेंगे। प्राइवेट स्कूलों में हम हमारी लूट हो रही है वो बंद हो जाएगी, अच्छे स्कूल बनेंगे, अच्छे अच्छी पढ़ाई होगी। इन मुद्दों पे लड़ रही है। ये पहली पार्टी है जिसने ये मुद्दे उठाए और इस मुद्दे पे इलेक्शन लड़ रही है। आज तक बीजेपी और कांग्रेस ने ये बात नहीं की।
जैसे आप बेरोज़गारी की बात कर रहे हैं, कल जयराम ठाकुर जी ने अपने एक बयान में कहा है कि उनकी सरकार ने पाँच साल में कोरोना काल होने के बावजूद भी लगभग पचास हज़ार लोगों को नौकरियां दी हैं, जिसमें से दस हज़ार जो हैं सरकारी नौकरी हैं, चालीस हज़ार जो है कॉन्ट्रैक्चुअल पे हैं। तो कोरोना में उनकी ये उपलब्धि ठीक नहीं लगती आपको भी?
कहाँ सर, ये तो बातें हैं, ये बातें हैं बीजेपी और कांग्रेस के वादे हैं, लेकिन जो आम आदमी पार्टी है उनकी गारंटियां हैं।
ये गारंटी देते हैं हमारे पाँच साल में छः लाख नौकरियां होगी। अगर हमारी सरकार आती है आम आदमी पार्टी की तो छः लाख नौकरियां होगी पूरे हिमाचल में। और जब तक इस एक किसी बच्चे को हमारे को नौकरी नहीं मिलती, अठारह साल तक, अठारह साल के बाद उसको तीन हज़ार रुपया बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। जब सरकारी नौकरी मिलेगी तब वो बंद होगा।
लेकिन जैसे आप बात कर रहे हो कि बातें हैं, अभी कुछ दिन पहले पंजाब में भगवंत मान जी की सरकार ने एक पुरानी पेंशन बहाल योजना की है, लेकिन उसमें एक उन्होंने क्लॉज खड़ा कर दिया है कि जो 40 परसेंट एम्प्लॉयज़ का होगा वही उसको दिया जाएगा, साठ परसेंट जो सरकार होगी वो अपना वापस ले लेगी। तो वो तो कान ऐसे नहीं तो वैसे पकड़ दिया।
नहीं सर, चलो वो अभी देखो आम आदमी पार्टी ने अभी पंजाब में पैर रखा है। पंजाब की व्यवस्था बहुत बिगड़ी हुई थी जी, धीरे धीरे सब कुछ होगा। अभी तो छः महीने हुए या आठ महीने हुए सरकार बने हुए, तो खजाने तो पहले अकालियों ने और कांग्रेस ने खाली किए हुए थे। अभी तो इन्होंने जैसे कि आ, सारे एमएलए की पाँच पाँच लाख छः लाख रुपए पेंशन थी, वो पेंशनें बंद करके एक गरीब आदमी को जो वादे किए थे, जैसे बिजली का बिल जीरो कर दिया और मोहल्ला क्लिनिक खोले हैं। ये आम आदमी के लिए काम कर रहे हैं, गरीब आदमी के लिए, लेकिन अभी थोड़ा टाइम तो लगेगा ही। अभी तो छः महीने की सरकार हुई है।
जैसे आपकी कंस्टिट्यूंसी में आपने बताया 600 गांव हैं, तो बद्दी भी एक पूरा एक बिजनेस हब है, व्यापारी बहुत ज़्यादा हैं, तो आप यहाँ क्या देखते हो कि क्या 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 चीज़ें सुविधाएं लोगों को देनी है, व्यापारियों को देनी है?
यहाँ पे सर व्यापारियों को हर तरह की सुविधा मिलेगी, जैसे कि रोड की है, पानी की है, सीवरेज की है। हमारे यहाँ बद्दी में सीवरेज की बद से बद से बदतर हालात हुए हैं और इतनी गंदगी फैली हुई है बद्दी में, और हाउसिंग बोर्ड में लोगों का जीना दूभर हुआ है। लोग हाउसिंग बोर्ड को छोड़ छोड़ के चंडीगढ़ और पंचकुला के लिए पलायन कर रहे हैं। हमारी अगर आम आदमी पार्टी आती है तो हम हाउसिंग बोर्ड को चंडीगढ़ की तर्ज पे डेवलप करेंगे और बद्दी में एक ऐसा शानदार क्लीन सिटी बनाएंगे। ये हमारा इरादा है। अगर हमें हमारी जनता हमें चुनती है तो हम कुछ अलग से करके दिखाएंगे, जो जो इनका सपना भी नहीं होगा, इन पार्टियों का, जो इन्होंने सोचा भी नहीं होगा।
ये तो आपने योजना जो बताई, आपने जो बताया है ये सिटी के लिए हो गया, शहर के लिए हो गया, लेकिन जैसे आपके पास 600 गांव हैं आपकी कंस्टिट्यूंसी में, उसके लिए क्या सोचा है आपने?
उसमें सर देखो मोहल्ला क्लिनिक बनेंगे, जैसे जैसे हमें जहाँ पे ज़रूरत होगी हर जगह मोहल्ला क्लिनिक बनेंगे पंचायत वाइज, और अच्छे स्कूल बनेंगे। जो स्कूल इन्होंने पहले जर्जर हालत में बिल्डिंग है, उन स्कूलों की बिल्डिंग को उस करके कंस्ट्रक्शन करके अच्छी बना के वहाँ पे अच्छे टीचर लगाए जाएंगे। यहाँ पहले तो बिल्डिंगें जर्जर पड़ी है, और अगर है भी है बिल्डिंग कहीं तो वहाँ टीचर नहीं है। ये इन चीज़ों के लिए हम चले कि एक आम आदमी का उत्थान हो सके। और गांव में छोटे छोटे तीन तीन चार चार के चार चार किलोमीटर के टुकड़े हैं, खासकर पहाड़ी क्षेत्र में। वहाँ पे अगर कोई हमारा कोई भाई बीमार भी हो जाता है, कोई बुजुर्ग है, बच्चा है, तो उसको पीठ पे ढोके लाना पड़ता है।
ये छोटे छोटे टुकड़े रोडों के जो ये नहीं कर कर पाए उनको हम पक्का करवाएंगे। और कहीं कहीं पानी की व्यवस्था ऐसी है कि लोग बरसात के पानी से काम चलाते हैं, अपने पशुओं को पिलाने के लिए बरसात का पानी इकट्ठा करते हैं, तब वो पशुओं का वो करते हैं, पानी पिलाते हैं।
तो अ, अभी अ, जो फ़िलहाल है, अभी आपको क्या लगता है कि आम आदमी पार्टी कितनी सीटें इस विधानसभा में अ, ले सकती है?
आम आदमी पार्टी की हमारा तो आइडिया ये है कि सरकार बनेगी, अगर ऐसा नहीं तो 25-30 सीट कहीं जाती नहीं है।
लेकिन कल जयराम ठाकुर जी ने एक बात बोली है कि हमारा जो मुकाबला है सीधा सीधा कांग्रेस से है, हम अ, अपने मुकाबले में आपको कहीं देखते नहीं हैं। ऐसा ऐसा उनका जो बयान है, क्या क्या उस, उस बारे में आपका क्या?
वो लोग आम आदमी पार्टी के आने से बौखलाए हुए हैं, इसलिए उसको थोड़ा इग्नोर करते हैं कि आम आदमी पार्टी का लोगों से दिल टूट जाए लोगों का।
लेकिन काफ़ी जो आपके आम आदमी के अच्छे जो नेता थे वो बीजेपी ज्वाइन कर गए, वो भी तो एक सेंध मार हो गई है।
वो सर वो तो चलता है, आम पार्टी में हर पार्टी में चलता है। बीजेपी बीजेपी के उधर भाग रहे हैं और कांग्रेस को तो सभी जो कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर जो वो कह रहे हैं कि ये डूबता हुआ जहाज है, भाई उतर जाओ जिसने उतरना है। और बहुत लीडर, बहुत एमएलए इस जहाज से उतर गए हैं।
लेकिन कांग्रेस अ, एक वीरभद्र जी के नाम पे एक इमोशनल कार्ड भी खेल रही है, तो अ, उस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा?
नहीं नहीं, ऐसा कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। सभी सभी का कार्यकाल देखा हुआ है। हमारे दून में ही लगा लो आप, हमारे दून में एक कोई हॉस्पिटल नाम की चीज़ नहीं है। हमारे लोग दिल्ली चंडीगढ़ में जाते हैं और या फिर रोपड़ में जाते हैं या पंचकुला में जाते हैं दवाई लेने के लिए। कोई ब्लड बैंक नहीं, ब्लड बैंक तो बड़े दूर की बात है, यहाँ टेस्ट नहीं है कोई, मतलब कोई भी सुविधा नहीं है, हॉस्पिटल नाम की तो चीज़ ही नहीं है। और अगर आम आदमी पार्टी आएगी तो पहले इस दून में हम एक दो जगह हॉस्पिटल हमारी पार्टी देगी बड़े अच्छे लेवल के।
तो जैसे अ, आप बात कर रहे हैं स्वास्थ्य की और शिक्षा के संबंधी क्या अ, इसमें कमी रह गई अभी?
शिक्षा में सर ये पार्टियां चाहती हैं कि अगर लोग शिक्षित हो जाते हैं तो हमारे पाँव कौन धोएगा, ये इसलिए आम जनता को शिक्षित होने से वंचित रख रही है शिक्षा से। अभी जो आम आदमी पार्टी है वो चाहती है कि हमारा देश अगर शिक्षित होगा, हमारा युवा अगर शिक्षित होगा तो हमारा देश आगे बढ़ेगा, नंबर वन बनेगा।
लेकिन एक टैक्स पेयर की ये भी एक आपसे शिकायत है कि जैसे आप अ, हर चीज़ फ्री मुहैया कराने की बात करते हैं, बिजली हो गया, चाहे अ, पेंशन होगी, वो चाहे महिला पेंशन है या बेरोज़गारी भत्ता है, वो कहते हैं कि वो हमारी पॉकेट से कटेगा, तो ये पैसा आएगा कहाँ से?
ये पैसा आएगा जी, जैसे पंजाब में एमएलए को पाँच पाँच पेंशन लगी हुई थी, साढ़े पाँच लाख कोई छः लाख रुपया पेंशन ले रहा था, वो उनकी बंद कर दी। उस हमारे को बता रहे थे ये फ्री की रेवड़ियाँ, लेकिन वो रेवड़ियाँ फ्री की नहीं थी जो पाँच पाँच लाख रुपया पेंशन ले रहा था एक एक एमएलए। अब उनकी वो रेवड़ियाँ बंद करके हमने जनता को बांटनी शुरू कर दी। ऐसे ही हम पैसा बचाएंगे, भ्रष्टाचार खत्म करेंगे। इस पार्टी में भ्रष्टाचार नाम की चीज़ नहीं है।
भ्रष्टाचार खत्म होगा, खनन माफिया, लोगों के साथ धक्केशाही सब बंद होगी और आम आदमी के लिए हर सुविधा मिलेगी। इसको जो फ्री की रेवड़ियाँ बांट रहे, बोल रहे हैं, ये फ्री की रेवड़ियाँ इन नेताओं को मिलनी बंद हो जाएगी और आम जनता को मिलेगी।
जैसे अभी आप घर घर जाके प्रचार कर रहे हैं तो आपको क्या लग रहा है, लोग क्या क्या समस्याएं आपके सामने रख रहे हैं कि हमें ये समस्याएं?
ये सबसे बड़ी समस्या हॉस्पिटल की है जी, और शिक्षा की भी है, क्योंकि हम हमारे सभी लोग प्राइवेट स्कूलों में, प्राइवेट हॉस्टलों हॉस्पिटलों में लूट हो रही लूट हो रही है हमारी। ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और पानी की भी दिक्कत है, लोगों ने अपने अपने बोर करवाए हुए हैं। बेरोजगारी बहुत बड़ी है। यहाँ पे इंडस्ट्री पैंतीस सौ से लेकर चार हज़ार तक इंडस्ट्री है, क्योंकि मैं ट्रक यूनियन का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, इसलिए मेरे को सारी इंडस्ट्री का पता है। हमारे लोगों को सत्तर परसेंट के नाम से कि सत्तर परसेंट रोज़गार दिया जाएगा हिमाचलियों को, नाम से बस पेपर वगैरह पता नहीं कैसे कंप्लीट करते हैं, क्या करते हैं वो, बल्कि तो कोई चेक करने वाला ही नहीं है। जिनकी उन्हीं की सरकार है, वही लोग खा रहे हैं। और कबाड़ माफिया इंडस्ट्री बहुत परेशान हुई है इस कबाड़ माफिया से। बाकी अब रुक, रुकना पड़ गया मेरे दिमाग से।
ये अ, ये थे आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार स्वर्ण सिंह सैनी जी। अ, देखना ये दुख देखने वाली बात ये रहेगी कि इलेक्शन जीतने के बाद क्या ये बद्दी के अपनी कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा स्वर्ण युग दे पाएंगे। मैं करमजीत सिंह मुनीश के साथ अर्थ प्रकाश, चंडीगढ़।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।